अथ श्रीयोगवासिष्ठे उपशमप्रकरणे अष्टपञ्चाशत्तमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। अत्रैवोदाहरन्तीममितिहासं पुरातनम् किरातेशस्य सुरघोर्वृत्तान्तम् विस्मयास्पदम्। उत्तरस्यादिशो मेदः कर्पूरपटलं भुवः सम्भूतं हसनं शार्बं शुक्लो वा चान्द्र आतपः। हिमाद्रेः शृङ्गमस्तीह कैलासो नाम पर्वतः। शैलकुञ्जरनिर्मुक्त कलापस्येव नायकः। विष्णोः क्षीरोदक इव स्वर्गः सुरपतेरिव। अब्जजस्येव नाभ्यब्जं गृहं यः शशिमौलिनः। रुद्राक्षवृक्षदोलाभिः साप्सरोभिर्विभाति यः। लोलरत्नशलाकाभिर्लहरीभिरिवार्णवः। गणाङ्गनानामनिशं मत्तानां चरणैर्हताः। अशोका इव राजन्ते यत्राशोका विलासिनः। सञ्चरन् शङ्करो दिक्षु भृगुष्विन्दुमणिद्रवैः निवर्तन्ते प्रवर्तन्ते यत्राजस्रं च निर्झराः। यो लता वृक्षगुल्मौघ वापी ह्रदनदीनदैः मृगैर्मृगगणैर्भूतैर्ब्रह्माण्डवदिवावृतः। तस्य हेमजटा नाम किराताः संस्थिताः स्थले। पिपीलिका बटतरोर्मूलकोशगता इव। कैलासपादारण्यानां रुद्राक्षैस्तरुगुल्मकैः वसन्ति धूकवत् क्षुद्रास्ते वै निकटजीविनः। आसीत्तेषामुदारात्मा।
राजा परपुरञ्जयः। जयलक्ष्म्या भुज इव यः प्रजायाश्च दक्षिणः। सुरघुर्नाम बलवान् सुरघोरारि दर्पः। अर्कः पराक्रम इव मूर्तिमानिव मारुतः। जितो वैराज्यविभवैर्धनैर्गुह्यकनायकः। शतक्रतुगुरुर्बोधैः काव्यैरसुरदेशिकः। स चक्रे राजकार्याणि निग्रहानुग्रहक्रमैः यथा प्राप्तान्यखिन्नाङ्गो दिनानीव दिवाकरः। तज्जाभ्यां सुखदुःखाभ्यामथ तस्याभ्यभूयत। स्वगतिर्बागुराबन्धैः श्लिष्टाङ्गस्येव पक्षिणः। किमार्तं पीडयाम्येनं तिलानि यन्त्रमिवौजसा। सर्वेषामेव भूतानां ममेवार्तिः प्रजायते। धनमस्मै प्रयच्छामि धनेनानन्दवाञ्जनः। भवत्यहमिवाशेषस्तदलं मेति निग्रहैः। अथवा निग्रहं प्राप्तं करोम्येतेन वै विना। वर्तते न प्रजैवेयं विना वारि सरिद्यथा। हा कष्टमेव निग्राह्यो नित्यानुग्राह्य एष मे। दिष्ट्याद्य सुखवानस्मि कष्टमद्यास्मि दुःखवान्। इति दोलायितं चेतो न विशश्राम भूपतेः। एकत्राम्बुमहावर्ते चिरतृष्णमिव भ्रमत्। अथैकदा गृहं तस्य माण्डव्यो मुनिराययौ। भ्रान्ताशेषककुप्कुञ्जो।
वासवस्येव नारदः। तमसौ पूजयामास पप्रच्छ च महामुनिम्। सन्देहदुर्द्रुमस्तम्भपरशुं सर्वकोविदम्। सुरघुरुवाच। भवदागमनेनास्मि मुने निर्वृत्तिमागतः। परमां वसुधापीठं सम्प्राप्त इव माधवे। अद्य तिष्ठाम्यहं नाथ धन्यानां धुरि धर्मतः। विकासिरविणेवाब्जं यत्त्वयास्म्यवलोकितः। भगवन् सर्वधर्मज्ञ चिरं विश्रान्तवानसि। तदमुं संशयं छिन्धि ममार्कस्तिमिरं यथा। महतां सङ्गमेनार्तिः कस्य नाम न नश्यति। सन्देहं तु परामार्ति माहुरार्तिविदो जनाः। मन्निग्रहानुग्रहजा मद्भृत्यवपुषि स्थिताः। कषन्ति मामलं चिन्ता गजं हरिनखा इव। तद्यथा समतोदेति सूर्यांशुरिव सर्वदा। मतौ मम मुने नान्या तथा करुणया कुरु। माण्डव्य उवाच। स्वयत्नेन स्वसंस्थेन स्वेनोपायेन भूपते। एषा मनः पेलवता हिमवत् प्रविलीयते। स्वविचारणयैवाशु शाम्यत्यन्तर्मनोज्वरः। शरदागममात्रेण मिहिका महती यथा। स्वेनैव मनसा स्वानि स्वशरीरगतानि च। विचारयेन्द्रियाण्यन्तः कीदृशान्यथ कानि च। कोऽहं कथमिदं किं वा कथं मरणजन्मनि। विचारयान्तरेवं त्वं महत्तामलमेष्यसि।
विचारणा परिज्ञातस्वभावस्य सतस्तव। हर्षामर्षदशाश्चेतस्तोलयिष्यन्ति नाचलम्। मनः स्वरूपमुत्सृज्य शममेष्यति विज्वरम्। भूतपूर्ववपुर्भूत्वा तरङ्गः पयसीव ते। तिष्ठदेव मनोरूपं परित्यक्ष्यति ते नघ। कलङ्कविकलं कालं मन्वन्तरगताविव। अनुकम्प्या भविष्यन्ति श्रीमन्तः सर्व एव ते। दृष्टतत्त्वस्य तुष्टस्य जनाः पितुरिवावनौ। विवेकदीपदृष्टात्मा मेर्वब्धि नभसामपि। अधो करिष्यसि नृप महत्तामुत्तमार्थदाम्। महत्तामागते चेतस्तव संसारवृत्तिषु। न निमज्जति हे साधो गोष्पदेष्विव वारणः। कृपणं तु मनो राजन् पेलवेऽपि निमज्जति। कार्ये गोष्पदतोयेऽपि जीर्णाङ्गो मशको यथा। चेतो वासनया पङ्के कीटवत् परिमज्जसि। दृश्यमात्राबलं विन्या स्वया दीनतया तया। तावत्तावन्महाबाहो स्वयं सन्त्यज्यतेऽखिलम् यावद् यावत् परालोकः परमात्मैव शिष्यते। तावत् प्रक्षाल्यते धातुर्यावद्धेमैव शिष्यते। तावदालोक्यते सर्वं यावदात्मैव लभ्यते। सर्वः सार्विकया बुद्ध्या सर्वं सर्वत्र सर्वदा सर्वथा सम्परित्यज्य स्वात्मनात्मोपलभ्यते।
यावत् सर्वं न सन्त्यज्य तावदात्मा न लभ्यते। सर्वावस्थापरित्यागे शेष आत्मेति कथ्यते। यावदन्यन्न सन्त्यक्तं तावत् सामान्यमेव हि। वस्तुना साध्यते साधो स्वात्मलाभे तु का कथा। यत्र सर्वात्मनैवात्मा लाभाय यतति स्वयं। त्यक्तान्यकार्यं प्राप्नोति तन्नाम नृपनेतरत्। स्वात्मावलोकनार्थं तु तस्मात् सर्वं परित्यजेत्। सर्वं किञ्चित् परित्यज्य यद्दृष्टं तत्परं पदम्। सकलकारणकार्यपरम्परा। मय जगद्गतवस्तु विजृम्भितम्। अलमपास्य मनः स्ववपुस्ततः परिविलाप्य यदेति तदेव तत्। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु उपशमप्रकरणे सुरघुवृत्तान्ते माण्डव्योपदेशो नाम अष्टपञ्चाशः सर्गः। अथ एकोनषष्टितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। इत्युक्त्वा भगवानेनं सुरघुं रघुनन्दन। ययौ स्वमेव रुचिरं माण्डव्यो मौनमण्डलम्। गते वरमुनौ राजा गत्वैकान्तमनिन्दितम्। धिया सञ्चिन्तयामास को नामाहमिति स्वयम्। नाहं मेरुर्न मे मेरुर्जगन्नाहं न मे जगत्। नाहं शैला न मे शैला धरा नाहं न मे धरा।
किरातमण्डलं नेदं मम नाहं च मण्डलं निजसङ्केतमात्रेण केवलं देश एव मे। त्यक्तो मयैष सङ्केतो नाहं देशो न वैष मे। इदानीं नगरं शिष्ट मेष एवात्र निश्चयः। पताकावनपङ्क्त्याढ्या भृत्योपवनसङ्कुला गजाश्वसामन्तयुता पुरी नाहं न मे पुरी। व्यर्थसङ्केतसम्बन्धं सङ्केतविगमे क्षतं भोगवृन्दं कलत्रं च नाहं नैतन्ममाखिलम्। एवं सभृत्यं सबलं सवाहनपुरान्तरं नाहं राज्यं न मे राज्यं सङ्केतो ह्ययमाकुलः। देहमात्रमहं मन्ये हस्तपादादिसंयुतं तदिदं तावदाश्वन्त रलमालोकयाम्यहम्। तदत्र तावन्मांसास्थि नाहमेतदचेतनम् न चैतन्मम संश्लेष मेत्यब्जस्य यथा जलम्। मांसं जडं न तदहं नैवाहं रक्तमप्यलम् जडान्यस्थीनि नैवाहं न चैतानि मम क्वचित्। कर्मेन्द्रियाणि नैवाहं न च कर्मेन्द्रियाणि मे। जडं यत्किल देहेऽस्मिंस्तदहं नैव चेतनः। नाहं भोगा न मे भोगा न मे बुद्धीन्द्रियाणि च। जडान्यसत्स्वरूपाणि न च बुद्धीन्द्रियाण्यहम्। मूलं संसृतिदोषस्य मनो नाहं जडं हि तत्। अथ बुद्धिरहङ्कार इति दृष्टिर्मनोमयी।
मनोबुद्धीन्द्रियाद्यन्तो भूतकोशश्चलद्वपुः। नाहमेवं शरीरादि शिष्टमालोकयाम्यहम्। शेषस्तु चेतनो जीवः स चेच्चेत्येन चेतति। अन्येन बोध्यमानोऽसौ नात्मतत्त्ववपुर्भवेत्। एवं त्यजामि संवेद्यं चेत्यं नाहं हि तत्किल। शेषो विकल्परहितो विशुद्ध चिदहं स्थितः। चित्रमेषोऽस्मि लब्धात्मा जातः कालेन कार्यवान्। एष सोऽहमनन्तात्मा नान्तोऽस्य परमात्मनः। ब्रह्मणीन्द्रे यमे वायौ सर्वभूतगणे तथा। स एष भगवानात्मा तन्तुर्मुक्तास्विव स्थितः। चिच्छक्तिरमला सैषा चेत्यामयविवर्जिता। भरिताशेषदिक्कुञ्जा भैरवाकारधारिणी। सर्वभावगता सूक्ष्मा भावाभावविवर्जिता। आब्रह्मभुवनान्तस्था सर्वशक्ति समुद्गिका। सर्वसौन्दर्यसुभगा सर्वप्राकाश्यदीपिका। सर्वसंसारमुक्तानां तन्तुराततरूपिणी। सर्वाकारविकाराढ्या सर्वाकारविवर्जिता। सर्वभूतौघतां याता सर्वदा सर्वतां गता। चतुर्दशविधान्येषा भूतानि भुवनोदरे। एतन्मयीयं कलना जागति वेदनात्मिका।
मिथ्याबभासमात्रं तु सुखदुःखदशा गतिः नानाकारमया भासः सर्वमात्मैव चित्परा। सोऽयमात्मा मम व्यापी सेयं यदवबोधनम् सेयमाकलिताङ्गाभा करोति नृपबिभ्रमम्। अस्या एव प्रसादेन मनोदेहरथे स्थितम् संसारजाललीलासु याति वल्गति नृत्यति। इदं मनः शरीरादि न किञ्चिदपि वस्तुतः नष्टेन किञ्चिदप्यस्मिन् परिनश्यति पेलवे। जगज्जालमयं नृत्तमिदं चित्तनटैस्ततम् एतयैवैकया बुद्ध्या दृश्यते दीपलेखया। कष्टं मुधैव मे चिन्ता निग्रहानुग्रहस्थितौ बभूव देहनिष्ठेह न किञ्चिदपि देहकम्। अहो त्वहं प्रबुद्धोऽस्मि गतं दुर्दर्शनं मम दृष्टं द्रष्टव्यमखिलं प्राप्तं प्राप्यमिदं मया। सर्वं किञ्चिदिदं दृश्यं दृश्यते यज्जगद्गतम् चिन्निष्पन्दांशमात्रांशान्नान्यत् किञ्चन शाश्वतम्। क्व तौ कीदृग्विधौ वापि किं निष्ठौ वा किमात्मकौ निग्रहानुग्रहौ लोके हर्षामर्षक्रमौ तथा। किं सुखं किं नु वा दुःखं सर्वं ब्रह्मेदमाततम्। अहमासं मुधा मूढो दिष्ट्या मूढोऽस्म्यहं स्थितः।
किमस्मिन्नेवमालोके शोच्यते किं विमुह्यते किं प्रेक्ष्यते किं क्रियते स्थीयते वाथ गम्यते। किञ्चिदेवमिदं नाम चिदाकाशे विराजते। नमो नमस्ते निस्तत्त्व दिष्ट्या दृष्टोऽसि सुन्दर। अहो नु सम्प्रबुद्धोऽस्मि सम्यग्ज्ञातमलं मया। नमो मह्यमनन्ताय सम्यग्ज्ञानोदयाय च। विगतरञ्जननिर्विषयस्थितिर्गतभवभ्रमरञ्जितवर्जिते। स्थिरसुषुप्तकलाभिगतस्ततः समसमं निवसाम्यहमात्मनि। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु उपशमप्रकरणे सुरघुविश्रान्तिर्नाम एकोनषष्टितमः सर्गः। अथ षष्टितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। इति हेमजटाधीशो लेभे पदमनुत्तमम्। विवेकाध्यवसायेन ब्राह्मण्यमिव गाधिजः। अनर्थाकारकार्यासु नासीच्चेष्टासु खेदवान्। भूयो भूयः प्रयुक्तासु दिनमालास्विवेश्वरः। ततः प्रभृति सोऽतिष्ठत् सर्वदा विगतज्वरः। समासमे स्वके कार्ये जलौघाग्र इवाचलः। हर्षामर्षविनिर्मुक्तः प्रत्यहं कार्यमाहरन्। उदारगम्भीरवपुर्जहाराम्बुनिधेः श्रियम्।
सुषुप्तपदधर्मिण्या चित्तवृत्त्या व्यराजत। निष्कम्पया प्रकाशिन्या दीपः स्वशिखयेव सः। न निर्घृणो दयावान्नो न द्वन्द्वी नाथ मत्सरी न सुधीर्नासुधीर्नार्थी नानर्थी स बभूवः। समदर्शनया नित्यं वृत्त्या चापलधीरया। अन्तः शीतलया रेजे परिपूर्णार्णवेन्दुवत्। सर्वं चित्तत्वकलनं जगदित्यवलोक्य सः। प्रशान्तसुखदुःखश्रीस्तस्य पूर्णा मतिर्बभौ। उल्लसन् विकसन् पूर्णस्तिष्ठन् गच्छन् विशन् स्वपन्। अभूत् समसमाधिस्थः प्रबुद्धश्चिल्लयं गतः। स कुर्वन् विगतासङ्गं राज्यं राजीवलोचनः। अतिष्ठदक्षताकारो भूरिवर्ष शतान्यथ। संनिवेशमिमं देहनामकं तदनु स्वयं स जहौ तेजसाक्रान्तो रूपं हिमकणो यथा। विवेश परमाद्यन्तकारणं कारणेश्वरम्। प्रज्ञया सरितां वारि परिपूर्णमिवाम्बुधिम्। अधिगतविमलैकरूपतेजा विजनदशां समुपेत्य शान्तशोकः। अलमभवदसौ परस्वरूपं घटखमिवाम्बरसंयुतं महात्मा। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु उपशमप्रकरणे सुरघुवृत्तान्ते सुरघुनिर्वाणं नाम षष्टितमः सर्गः। अब Yoga Vasistha महारामायण के उपशम प्रकरण के अट्ठावन, उनसठ और साठवें सर्ग में किरातराज सुरघु का वृत्तांत वर्णित किया गया है। महर्षि माण्डव्य का सुरघु के महल में पधारना और उपदेश देकर अपने आश्रम को लौट जाना। सुरघु के आत्म विषयक चिंतन का वर्णन तथा उसे परम पद की निर्वाण की प्राप्ति का वर्णन इन सर्गों में किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे राघव, इस विषय में एक प्राचीन इतिहास का दृष्टांत दिया जाता है, जो कि किरातराज सुरघु का परम विस्मयजनक वृत्तांत है। पूर्व काल में हिमालय के शिखरभूत कैलाश के मूल देश में हेमजट नामक किरात निवास करते थे। उनका जो राजा था, उसका नाम सुरघु था। वह उदारचेता एवं शत्रु नगरी पर विजय पाने वाला था। विजय लक्ष्मी तो मानो उसकी भुजा ही थी। वह बलवान तथा प्रजापालन में दक्ष था। पराक्रम में तो वह सूर्य तुल्य और बल में साक्षात मूर्तिमान वायु के समान था। उसने नाना प्रकार के राज्य वैभवों तथा विविध धन संपत्तियों से गुह्यकाधिपति कुबेर को और ज्ञान से इंद्र गुरु बृहस्पति को और काव्य के गुणों से असुर गुरु शुक्राचार्य को भी जीत लिया था।
वह यथावसर प्राप्त हुए राज्य कार्यों को निग्रह और अनुग्रह की व्यवस्था से उत्साहपूर्वक करता था। तदनंतर उन राजकार्यों से उत्पन्न हुए सुख दुखों से उसकी पारमार्थिक गति उसी प्रकार अभिभूत हो गई, जैसे जाल में फंसे हुए पक्षी की गति रुक जाती है। तब वह इस प्रकार विचार करने लगा कि मैं इन दुखी प्रजाजनों को कोल्हू में पेरे जाते हुए तिलों की भांति क्यों बलपूर्वक पीड़ित करता हूँ। मेरे समान ही इन सभी प्राणियों को भी तो दुख होता होगा। अतः अब मेरा इन्हें और अधिक दंड देना व्यर्थ है। मैं इन्हें धन संपत्ति प्रदान करूँगा, क्योंकि मेरी तरह सभी लोग धन से आनंदित होते हैं, अथवा निग्रह का अवसर प्राप्त होने पर उसे भी करूँगा, क्योंकि निग्रह के बिना प्रजा अपनी मर्यादा में स्थित नहीं रहती। यह मेरे लिए दंडनीय है, यह सदा मेरे लिए अनुग्रह का पात्र है। सौभाग्य की बात है कि आज मैं सुखी हूँ और दुर्भाग्यवश आज मैं दुखी हूँ। यह सब अंत में कष्ट ही कष्ट है। पृथ्वीपति सुरघु का मन इस प्रकार के संकल्प विकल्पों से चंचल हो गया, जिससे उसे कहीं विश्राम नहीं मिला। जैसे चिरकाल की तृषा से युक्त मन जल के बड़े बड़े आवर्तों पर घूमते रहने पर भी जल के बिना कहीं शांति नहीं पाता। तदनंतर किसी समय महर्षि मांडव्य संपूर्ण दिशाओं में भ्रमण करते हुए राजा सुरघु के घर पधारे। ठीक उसी तरह जैसे देवर्षि नारद इंद्र के भवन में पदार्पण करते हैं। वे मुनिराज संपूर्ण शास्त्रों के ज्ञाता थे। अतएव संदेह रूपी दुष्ट वृक्ष स्तंभ का छेदन करने के लिए कुठार स्वरूप थे।
राजा ने उनका पूजन किया और इस प्रकार पूछा। सुरघु ने कहा, हे महामुने, जैसे लक्ष्मीपति भगवान विष्णु का दर्शन करके भक्त प्रसन्न होता है, उसी प्रकार आपके शुभागमन से मुझे परम हर्ष प्राप्त हुआ है। भगवान, आप तो संपूर्ण धर्मों के ज्ञाता हैं और चिरकाल से परम पद में विश्राम भी कर चुके हैं। अतः जैसे सूर्य अंधकार का विनाश कर देते हैं, उसी प्रकार आप मेरे संशय का निवारण कीजिए। क्योंकि दुख के स्वरूप को पूर्णतया जानने वाले विज्ञजन संशय को ही महान दुख बतलाते हैं। भला महापुरुषों के संग से किसके दुख का विनाश नहीं होता, अर्थात सभी के दुख नष्ट हो जाते हैं। हे प्रभो, अपने प्रजाजनों पर मेरे द्वारा किए गए निग्रह और अनुग्रह से उत्पन्न हुई चिंताएँ मुझे उसी प्रकार उत्पीड़ित कर रही हैं, जैसे सिंह के नख हाथी को कष्ट में डाल देते हैं। अतः हे मुने, जिस प्रकार मेरी बुद्धि में सूर्य की किरणों के समान समता का उदय हो और विषमता न आने पाए, कृपा पूर्वक वैसा ही प्रयत्न कीजिए। महर्षि मांडव्य बोले, राजन, जैसे सूर्य की किरणों के स्पर्श से कुहरे का विनाश हो जाता है, उसी तरह वैराग्य और श्रवण, मनन और निधिध्यासन रूप अभ्यास आदि निजी प्रयत्न से तथा आत्मस्थिति रूप उपाय से मन की यह कायरता पूर्णतया नष्ट हो जाती है। आत्म विषयक विवेक विचार करने से ही मन के भीतरी संताप का शमन होता है। ठीक उसी तरह जैसे शरद ऋतु के आगमन मात्र से विशाल मेघमंडल विलीन हो जाता है। इसलिए तुम मन ही मन विचार करो।
कि ये जो पुत्र, मित्र आदि अपने संबंधी हैं तथा अपने शरीर में रहने वाली जो इंद्रियाँ हैं, वे तत्वतः कौन हैं और कैसी हैं? मैं कौन हूँ और कैसा हूँ? यह दृश्य जगत क्या है? प्राणियों के जन्म मरण कैसे होते हैं? इस प्रकार हृदय में विचार करने से तुम्हें परमोत्कृष्ट महत्ता प्राप्त हो सकती है। इस प्रकार जब परमात्म तत्व का यथार्थ अनुभव कर लेने पर तुम संतुष्ट हो जाओगे, तब जैसे संतान संतुष्ट हुए पिता की कृपा का पात्र होती है, उसी तरह वे सभी संपत्तिशाली राजा महाराजा तुम्हारे कृपा पात्र हो जाएँगे। हे सज्जन शिरोमणे, परमात्मा की प्राप्ति रूप महत्ता के प्राप्त कर लेने पर तुम्हारा चित्त जागतिक विषय भोगों में उसी प्रकार नहीं डूबेगा, जैसे गाय के खुर के गड्ढे के जल में हाथी नहीं डूबता। तुम्हारे अंतःकरण में केवल दृश्य का अवलंबन करने वाली वासना रूपा दीनता छाई हुई है। अपनी उसी दीनता के कारण तुम कीड़े की भांति भोगों में पच रहे हो। जो सर्वात्मिका बुद्धि से सब देश में, सब काल में, सभी प्रकारों से संपूर्ण दृश्य प्रपंच का परित्याग कर देता है, उसे सर्वरूप परमात्मा अपने आप उपलब्ध हो जाते हैं। किंतु जब तक संपूर्ण दृश्यों का पूर्णतया त्याग नहीं हो जाता, तब तक परमात्मा का साक्षात्कार होना दुर्लभ है, क्योंकि सभी अवस्थाओं का परित्याग कर देने पर जो शेष रहता है, वही परमात्मा कहा गया है। राजन, अन्यान्य कार्यों का परित्याग करके आत्मा जिस विषय की प्राप्ति के लिए स्वयं सब प्रकार से यत्न करता है, उसी को पाता है। उससे भिन्न कुछ नहीं मिलता। इसलिए अपने आत्मा का साक्षात्कार करने के लिए सभी विषयों का परित्याग कर देना चाहिए, क्योंकि सब कुछ त्याग देने पर अंत में जो दृष्टिगोचर होता है, वही परम पद है।
श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे रघुनंदन, महर्षि मांडव्य राजा सुरघु को इस प्रकार उपदेश देकर अपने उसी रुचिर आश्रम की ओर चले गए, जहाँ मुनियों का जमघट लगा रहता था। उन मुनिश्रेष्ठ के चले जाने पर राजा सुरघु किसी दोष रहित एवं एकांत स्थान में जाकर अपनी बुद्धि से इस प्रकार विचार करने लगा कि वस्तुतः स्वयं मैं कौन हूँ? मैं मेरु पर्वत तो नहीं और न मेरुगिरी मेरा है। न तो मैं जगत हूँ और न जगत मेरा है। मैं पर्वत भी नहीं हूँ और न पर्वत मेरे हैं। मैं न पृथ्वी हूँ और न पृथ्वी मेरी है। यह किरात मंडल भी मेरा नहीं है और न मैं किरात मंडल हूँ। केवल अपने संकेत से ही यह देश मेरा कहा जाता है। लो, मैंने इस संकेत को छोड़ दिया। अतः न तो मैं देश हूँ और न यह देश मेरा है। इस नगर के विषय में भी इस कल्पना त्याग से यही निश्चय होता है कि यह पुरी जो पताकाओं और वनश्रेणियों से सुशोभित तथा भृत्यों और उपवनों से व्याप्त एवं हाथी और घोड़ों और सामंतों से परिपूर्ण है, वह मैं नहीं हूँ और न यह पुरी मेरी है। जो मिथ्याभूत मान्यता से संबंध रखने वाला और उस मान्यता का विनाश होने पर नष्ट हो जाने वाला है, ऐसा यह भोग समुदाय और भार्या आदि कुटुंब भी मैं नहीं हूँ और न ये सब मेरे हैं। इसी प्रकार भृत्यों, सेनाओं, वाहनों एवं अन्यान्य नगरों से युक्त राज्य मैं नहीं हूँ और न राज्य मेरा है, क्योंकि यह मान्यता तो केवल कल्पित है। इस शरीर में स्थित मांस और अस्थि भी मैं नहीं हूँ, क्योंकि ये जड़ हैं। कमल दल पर पड़े हुए जल की बूंद की तरह उनका मेरे साथ संबंध नहीं है।
इस प्रकार मांस, रक्त और हड्डियाँ ये सभी जड़ हैं, अतः मैं ये नहीं हूँ और न किसी दशा में ये मेरे हैं। कर्मेंद्रियाँ भी मैं नहीं हूँ और न कर्मेंद्रियाँ मेरी हैं। इस प्रकार इस देह में यावन मात्र जड़ पदार्थ हैं, वे मैं नहीं हूँ, क्योंकि मैं तो चेतन हूँ। मैं भोग नहीं हूँ और न भोग मेरे हैं। ज्ञानेंद्रियाँ भी मेरी नहीं हैं और न मैं ही ज्ञानेंद्रियाँ हूँ, क्योंकि वे जड़ और असत स्वरूपा हैं। जो संसार रूपी दोष का मूल कारण है, वह मन भी मैं नहीं हूँ, क्योंकि वह तो जड़ है। बुद्धि और अहंकार भी मैं नहीं हूँ और न वे मेरे हैं, क्योंकि यह दृष्टि मनोमयी होने के कारण जड़ है। इस प्रकार चंचल स्वरूप वाले शरीर से लेकर मन, बुद्धि और इंद्रिय आदि तक जो स्थूल और सूक्ष्म भूतों का समुदाय है, उनमें से मैं एक भी नहीं हूँ। अहो, महान आश्चर्य की बात है। मैं तो संपूर्ण विकल्पों से रहित विशुद्ध साक्षी स्वरूप चेतन आत्मा हूँ, जिसकी प्राप्ति के लिए मैं चिरकाल से प्रयत्नशील था। उस आत्मा की उपलब्धि तो मुझे आज ही हुई है। जिस विशुद्ध आत्मा का कहीं अंत नहीं है, वह तत्पदबोध्य असीम आत्मा ही मैं हूँ। वह चेतन आत्मा निर्मल विषय दोषों से शून्य और संपूर्ण दिंगमंडल को परिपूर्ण करने वाला तथा सर्वव्यापक एवं सूक्ष्म उत्पत्ति और विनाश से रहित समस्त आकारों से परे एवं सर्वदा सर्वभाव को प्राप्त है। जगत की यह अनुभवात्मक कल्पना भी चेतना शक्तिमयी ही है। और यह जो सुख और दुख की दशा का ज्ञान होता है, वह तो मिथ्या अनुभव मात्र है। तथा जो नाना प्रकार के आकारों की प्रतीति होती है, वह सब कुछ परम चेतन आत्मा ही है।
जो समस्त जगत में व्यापक है, वही चेतन मेरा आत्मा है और जो मेरी बुद्धि का साक्षी है, वही यह चेतन है। इसी चेतन शक्ति की कृपा से मन देह रूपी रथ पर आरूढ़ होकर अनेकों सृष्टि विलासों में जाता है और वहाँ दौड़ धूप करता और नाचता है। वस्तुतः तो ये मन, शरीर आदि वस्तुएँ कुछ भी नहीं हैं, क्योंकि इनके नष्ट हो जाने पर भी आत्मा का कुछ नहीं बिगड़ता। चित्त रूपी नट ने ही इस जगत जाल रूपी नाटक का विस्तार किया है। इसे केवल वही बुद्धि देखती है जो दीप शिखा के समान देदीप्यमान है। परंतु अत्यंत खेद की बात है कि निग्रह और अनुग्रह की स्थिति में मुझे देह विषयणी चिंता व्यर्थ ही हुई, क्योंकि परमार्थतः देह कुछ भी नहीं है। अहो, अब तो मुझे विशेष रूप से ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, जिससे मेरा असद विचार नष्ट हो गया है। जिसे जानना आवश्यक था, उसे मैंने जान लिया, और जो प्राप्त करने योग्य था, उसे पा लिया। अब लोक में वे निग्रह और अनुग्रह कहाँ हैं? किस प्रकार के हैं? किसमें रहते हैं? और उनका स्वरूप क्या है? इसी तरह हर्ष और अमर्ष की परंपरा भी कहाँ है? अर्थात ये सभी व्यर्थ कल्पना मात्र ही हैं। अब मैं राग शून्य विषयों के संसर्ग से रहित और सुषुप्ति आदि अवस्थाओं से परे होकर उस विशुद्ध विज्ञानानंद घन परमात्मा में जो संसार भ्रम और रागादि से शून्य है, उसी में नित्य निवास करूँगा। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे रघुकुल भूषण राम, जैसे गाधिनंदन विश्वामित्र ने अपने तपोबल से ब्राह्मणत्व प्राप्त कर लिया था, उसी तरह हेमजट नामक किरातों के राजा सुरघु ने निश्चयात्मक ज्ञान के बल से परम पद प्राप्त कर लिया। तभी से राजा सुरघु चिंता ज्वर से मुक्त हो गया।
वह सर्वदा निग्रह अनुग्रह रूपी अपने राजोचित कार्यों में उसी तरह अटल बना रहता था, जैसे जल प्रवाह के सम्मुख पर्वत निष्कंप बना रहता है। हर्ष, विषाद और ईर्ष्या से रहित होकर प्रतिदिन यथावसर प्राप्त हुए कार्यों को न्यायपूर्वक करता हुआ राजा सुरघु अपनी उदार और गंभीर आकृति द्वारा समुद्र से भी बढ़कर सुशोभित होने लगा। उसकी वृत्ति अंतःकरण को शीतल करने वाली निश्चलता के कारण धीर और समदर्शनात्मक थी। उस वृत्ति से वह परिपूर्ण समुद्र और चंद्रमा की भांति शोभा पाने लगा। यह सारा जगत केवल चेतन तत्व की कल्पना ही है। इस प्रकार निश्चय करने के कारण उसकी बुद्धि सांसारिक सुख दुखों से रहित हो गई थी। अतः वह पूर्ण रूप से प्रकाशित हो रही थी। इसलिए प्रबुद्ध तथा चेतन में विलीन हुआ वह राजा हर्षित होते, प्रफुल्लित होते, पूर्ण रूप से स्थित रहते, चलते, बैठते और सोते समय सदा समस्वरूप परब्रह्म परमात्मा में ही स्थित रहता था। उसका शरीर विकार रहित था तथा नेत्र कमल के समान सुंदर थे। वह अनासक्त भाव से राज्य करते हुए सैकड़ों वर्ष पर्यंत इस भूमंडल पर विद्यमान रहा। तत्पश्चात उसने स्वयं ही इस पंचभूतात्मक शरीर का परित्याग कर दिया और परमात्मा का यथार्थ ज्ञान हो जाने के कारण जो सृष्टि और प्रलय के हेतु तथा ईश्वरों के भी ईश्वर हैं, उन परब्रह्म परमात्मा में प्रवेश कर गया। ठीक उसी तरह जैसे नदियों का जल परिपूर्ण समुद्र में प्रवेश करता है। यथा नद्यस्यन्दमाना समुद्रे अस्तं गच्छन्ति नाम रूपे विहाय, तथा विद्वान् नाम रूपाद् विमुक्तः परं पदं पुरुषमुपैति नित्यम्। वह विशुद्ध एकरस स्वप्रकाश परमात्मा को यथार्थ रूप से जान चुका था।
और जन्म आदि विकारों से रहित अवस्था को प्राप्त कर लेने के कारण उसके समग्र शोक शांत हो गए थे। इसलिए वह पूर्ण रूप परब्रह्म परमात्मा में उसी प्रकार एक ही भाव को प्राप्त हो गया, जैसे घट के फूट जाने पर घटाकाश महाकाश में मिल जाता है। इस प्रकार महर्षि वाल्मीकि प्रणीत वासिष्ठ महारामायण के देवदूतोक्त मोक्षोपायों में उपशम प्रकरण में सुरघु को निर्वाण की प्राप्ति किस प्रकार विचार करने से हुई, इसका वर्णन करने वाला यह साठवां सर्ग पूरा हुआ।